Hello friends and all students of LNMU degree part one. Friends, मैं हूं आपका सर मिस्टर डी कुमार। सबसे पहले स्वागत करता हूं आप सभी का SSP Education Center के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में degree part 1 History Honours के वैसे स्टूडेंट्स जिनके पेपर 2 का एग्जाम 8 January 2021 को होने वाली है, तो उन सभी के लिए जो आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव एवं सब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाता है, तो ऑब्जेक्टिव के प्रश्न एवं उनके उत्तर के साथ साथ जो आपके महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव प्रश्न है वो भी दिखाने जा रहा हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और ये चूंकि स्टूडेंट्स का विशेष रिक्वेस्ट था कि सर जो रेखा गेस पेपर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसका प्लीज़ आप आंसर बता दीजिए, तो मैं आपको हर एक ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसी प्रकार से यूनिवर्सिटी से जुड़ी अप टू डेट इन्फॉर्मेशन एवं स्टडी मटेरियल प्राप्त करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, ताकि ऐसे ही हमारी मनोबल बढ़ी रहे और आप सबों को इसी तरह से वीडियो प्रोवाइड करवाता रहूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है रेखा गेस पेपर हिस्ट्री पेपर 2 का है, जिसमें ये vvi क्वेश्चंस है, जिसमें देखिए पहला का पहला जो क्वेश्चन है कि वाष्प चलित इंजन का आविष्कार किसने किया। तो वाष्प चलित इंजन का इंजन का जो आविष्कार किए हैं वो है जेम्स वाट। ऑप्शन नंबर ग जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है कि टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया, तो ये गैलीलियो ने किया है। ऑप्शन नंबर ग इसका उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है कि मोनालिसा के प्रसिद्ध चित्र को किसने चित्रित किया, तो मोनालिसा के प्रसिद्ध चित्र को जो चित्रित किए हैं वो है आपका लियो नार्दो दा विंसी। घ इसका उत्तर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है कि किस देश ने भौगोलिक खोजों की शुरुआत की, तो भौगोलिक खोजों की शुरुआत पुर्तगाल ने की, पुर्तगालियों ने। पांचवा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित यूरोपीय शासकों में कौन शानदार सम्राट कहा जाता है। तो शानदार सम्राट जो है इसमें 99% जहाँ तक मुझे जानकारी है पीटर चतुर्थ होना चाहिए। वैसे 1% में लुई चौदहवां भी आता है, लेकिन इसमें उतना मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन पीटर चतुर्थ जो है ये शानदार सम्राट कहा जाता है। तो घ मेरे अनुसार से उत्तर होना चाहिए। छठा प्रश्न है कि प्रेस प्रेसबिटेरियन संप्रदाय की स्थापना किसने की, तो प्रेसबिटेरियन संप्रदाय की जो स्थापना की वो काल्विन ने की। ऑप्शन नंबर ग इसका उत्तर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है कि वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक कौन है, तो वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक जो है वो एडम स्मिथ है। ग इसका उत्तर हो जाएगा। आठवां प्रश्न है कि सप्तवर्षीय युद्ध में कौन पराजित हुआ, तो सप्तवर्षीय युद्ध में जो है फ्रांस पराजित हुआ। फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन के बीच ये युद्ध हुआ था, तो ब्रिटेन की जीत हुई थी, लेकिन फ्रांस जो है वो पराजित हुआ था। ख इसका उत्तर हो जाएगा। नौवां प्रश्न है कि बोस्टन टी पार्टी की घटना कब हुई, तो बोस्टन टी पार्टी की घटना 1773 ईस्वी में हुई। तो नौवां का जो आंसर हो जाएगा वो आपका घ हो जाएगा। उसके बाद दसवां प्रश्न है कि पुनर्जागरण का आरंभ जिसको सूत्रपात कहते हैं वो कहाँ से हुई, तो ये इटली से ही आरंभ हुई और ये पूरे जो है यूरोप में फैल गए। उसके बाद पुनर्जागरण का आरंभ हुआ तो ये भी इटली में ही आरंभ हुआ। उसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि द प्रिंस नामक पुस्तक किसने लिखा था, तो द प्रिंस नामक पुस्तक है जो वो मेकियावेली ने लिखा था। ऑप्शन नंबर क इसका उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है कि वास्को द गामा भारत आए, तो वास्को द गामा भारत जो है वो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आए थे। ग इसका उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है फीफ संबंधित था, तो फीफ जो है वो धर्म सुधार आंदोलन से संबंधित था। ये यूरोपीय घटना है, यूरोप में जो है धर्म सुधार धर्म सुधार आंदोलन से संबंधित फीफ था। कौ इसका उत्तर हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि शक्ति पृथककरण का सिद्धांत किसने दिया? तो शक्ति पृथककरण का सिद्धांत जो है ये शायद मॉन्टेस्क्यू ने दिया है। तो पंद्रह का आंसर जो है ऑप्शन नंबर ग ही होगा, मॉन्टेस्क्यू ने ही दिया था। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि किस क्रांति में खून का एक बूंद भी नहीं बहा? तो ये है आपका गौरवपूर्ण क्रांति जो सत्रह सोलह सौ अठासी ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर घ जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर है जो इस बार के लिए आपका वीवीआई किया गया है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं आप लोगों को प्रयास करूंगा कि एग्जाम से पहले जो आपका 2016, 17, 18 एवं 19 में क्वेश्चन पूछा गया है उसके भी ऑब्जेक्टिव का उत्तर बता दूं। फिलहाल आप सब्जेक्टिव प्रश्न देख सकते हैं जो वीवीआई किया गया है रेखा गेस पेपर की तरफ से कि भौगोलिक खोजों के उद्देश्यों की व्याख्या करें अथवा सोलहवीं सदी में भौगोलिक खोजों के उद्देश्यों के उद्देश्यों एवं कारणों का परीक्षण करें। देखिए दस में से पाँच ही का जवाब देना होता है, जिसमें आपका एक तो ऑब्जेक्टिव ही हो जाता है, एक पहला नंबर क्वेश्चन में जो दस ठो ऑब्जेक्टिव आता है, उसके बाद चार का ही जवाब आपको जो है नौ क्वेश्चन में से देना होता है। तो कहता है सोलहवीं सदी में भौगोलिक खोजों के उद्देश्यों एवं कारणों का परीक्षण करें। उसके बाद है कि यूरोप में आधुनिक वैज्ञानिक विकास का विश्लेषण कीजिए या अठारहवीं शताब्दी तक आधुनिक विज्ञान के विकास को रेखांकित कीजिए। आगे है कि फ्रेडरिक महान को प्रबुद्ध शासन प्रबुद्ध शासक क्यों कहा गया, विवेचन कीजिए। देखिए यहाँ पे मैं आपको आंसर क्लियर कर दूं, ये फ्रेडरिक महान यहाँ पे दिया गया ऑप्शन में देख लेते हैं जो था यहाँ पे फ्रेडरिक महान नहीं, पीटर चतुर्भगी पीटर चतुर्थी होगा, ठीक है। आगे देखते हैं ये जो क्वेश्चन है सब्जेक्टिव टाइप, फ्रेडरिक महान को प्रबुद्ध शासक क्यों कहा जाता है, विवेचना करें या फ्रेडरिक महान की उपलब्धियों की व्याख्या करें। उसके बाद है यूरोप में सोलहवीं शताब्दी में आर्थिक विकास को रेखांकित कीजिए या सोलहवीं सदी में यूरोप में पूंजीवाद के उदय को रेखांकित कीजिए। देखिए इसका उत्तर आपको रेखा का जो अगर गेस पेपर लिए होंगे, अगर ऑनर्स पेपर का, तो उसमें पृष्ठ संख्या दिया गया है कि इसमें आपको इस सब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, यहाँ पे दिया गया है। आगे देखिए सोलहवीं सदी में पुर्तगाल और स्पेन के औपनिवेश औपनिवेशिक साम्राज्यों की प्रकृति का वर्णन करें अथवा पुर्तगाल और स्पेन के औपनिवेशिक विस्तार एवं प्रकृति का वर्णन करें। इसी प्रकार सातवां प्रश्न है कि यूरोप में पुनर्जागरण की प्रगति का मूल्यांकन करें, यूरोप में पुनर्जागरण के प्रभावों एवं महत्व पर प्रकाश डालें। आठवां प्रश्न है लुई चौदहवां की उपलब्धियों पर प्रकाश डालें, लुई चौदहवां द्वारा फ्रांस में किए गए सुधारों की समीक्षा करें। नौ नंबर क्वेश्चन है कि रूस में पीटर महान की उपलब्धियों का मूल्यांकन करें या पीटर महान की उपलब्धियों की समीक्षा कीजिए। दसवां प्रश्न है तीस वर्षीय युद्ध तीस वर्षीय युद्ध के कारणों का विवेचन करें। और ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारणों का परीक्षण करें। बारह नंबर प्रश्न है कि औद्योगिक क्रांति के सामाजिक आर्थिक प्रभावों का प्रकाश प्रभावों पर प्रकाश डालें अथवा औद्योगिक क्रांति से आप क्या समझते हैं, इसके कारणों का वर्णन करें।
तेरह नंबर प्रश्न है कि यूरोप में सामंतवाद से पूंजीवाद में संक्रमण पर बहस का बहस का विवेचन करें अथवा यूरोप में सामंतवाद के पतन के का, क्या कारण थे, पूंजीवाद के आगमन के कारण बताइए। चौदह नंबर प्रश्न है कि वाणिकवाद को स्पष्ट करें एवं इसके प्रमुख विशेषताओं की विवेचना करें अथवा वाणिकवाद के स्वरूप पर प्रकाश डालें। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि ट्यूडर राजाओं की निरंकुशता निरंकुशता की समीक्षा करें या ट्यूडर काल के शासकों का उनकी पसंद के साथ कैसा व्यवहार रहा। और जो अंतिम प्रश्न है कि स्पेन के चार्ल्स पंचम की उपलब्धियों का वर्णन करें। तो ये जो है आप लोगों के लिए सोलह जो है पंद्रह ऑब्जेक्टिव, पंद्रह सब्जेक्टिव प्रश्न गेस किया गया है रेखा पब्लिकेशन की तरफ से, और जो ऑब्जेक्टिव था वो मैं आपको आंसर बता ही दिया। बाकी जो ये आप देख रहे हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, तो इसका भी आंसर मैं प्रयास करूंगा आपके एग्जाम से पहले प्रोवाइड करवा दूँ। तो मिलते हैं नए वीडियो में आगे के क्वेश्चंस के आंसर के साथ, तब तक लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.